दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपको Gmail से अपने किसी भी email को as a PDF अपने मोबाइल में या फिर अपने computer में save करना है offline use के लिए तो उसको आप कैसे करेंगे ये दोस्तों पहले मैं आपको computer में बताऊंगा उसके बाद से मैं आपको mobile में भी बताऊंगा कि अगर आपको अपने mobile में Gmail से किसी भी email को as a PDF अपने mobile में save करना है तो आप कैसे करेंगे तो दोस्तों आप इस वीडियो को लाज तक देखते रहे हैं और अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा में पसंद आए आप इसको like करना इसको share करना अगर दोस्तों ये वीडियो आप facebook पे देख रहे हैं आप मेरे facebook पेज को like और follow करना अगर youtube पे देख रहे हैं तो दोस्त चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना क्योंकि मैं हमेशा आपके लिए ऐसे ही नए नए टॉपिक्स पे नए नए वीडियो से लेकर आता रहता हूँ तो आईए दोस्तों आज कुछ नए सीखते हैं दोस्तों आपको यहां पर अपने ब्राउजर में अपने जीमेल को लोगिन कर लेना है जीमेल लोगिन करने के बाद आप जिस भी इमेल को अज़र पीडियो फाइल अपने कंप्यूटर में सेव करना चाहते हैं आपको उस इमेल को यहां पर ओपिन करना है यहाँ पे देखिए मेरे Gmail में ये एक email है मैं इसको अपने computer में as a PDF file save करना चाहता हूँ तो उसके लिए दोस्तो email के top में right side में देखिए यहाँ पे आपको 3 dot का निशान मिलेगा इस पे click करना है और यहाँ पे आपको print का option दिल जाएगा यहाँ पे उपर में भी आपको print का logo दिखेगा इस पे भी आप click कर सकते हैं यहाँ आपको print पे click करना है और अब दोस्तों यहाँ पे आप देखिए print setup का ये page open हो जाएगा print setup का ये page open होने के बाद यहाँ पे आपको थोड़ा setting कर लेना है उसके लिए यहाँ right side में दोस्तों देखिए print के नीचे पहला option दिया है destination आपको यहाँ इसके आगे radio button पे click करना है और इसमें 3-4 option मिलेगा इसमें से एक मिलेगा आपको save as PDF आपको उसे select कर लेना है यहाँ से दोस्तों आप इस email को print भी कर सकते हैं अगर आपके computer में printer add है तो यहाँ पे आपको आपका printer भी दिख जाएगा यहाँ पे दूसरा दिया है pages अगर आपके email में एक से ज़्यादा page है आप सभी page को as a PDF file save करना चाहते हैं यह फिर print लेना चाहते हैं तो आप यहाँ पे all रहना जेंगे तो आप यहाँ पे 1-3 दे देंगे इस email में सिर्फ 2 page है इसलिए मैंने यहाँ पे सिर्फ link दिया एक उसके बाद यह layout है आप यहाँ पे इसका orientation देख सकते हैं ported या फिर land इसके यहाँ पे करने के बाद आपको यहाँ नीचे save पे click करना है उसके बाद से यहाँ पे आपको अपने computer में location select करना है जहाँ पे आप इस PDF फाइल को save करना चाहते हैं मैंने दोस्तों इस PDF फाइल को अपने desktop पे save किया था यहाँ पे देखिए यह आ गया यह मेरा email है मैं आपको यहाँ पे इसको open करके भी दिखा देता हूँ कि वो email PDF में save करने के बाद कैसा यहाँ पे दिखता है तो देखिए यह वो email है जिसको मैंने as PDF फाइल अपने computer में save किया यह हो गया दोस्तों computer में अब चलिए जानते हैं कि अगर आपको अपने mobile में Gmail से किसी भी email को as a PDF file save करना है तो आप कैसे करेंगे तो अब दोस्तों अपने mobile में Gmail से किसी भी email को as a PDF file save करने के लिए आपको यहाँ पे Gmail को open करना है Gmail open करने के बाद आपको उस email को open कर लेना है जिसे आप अपने mobile में as a PDF file save करना चाहते है यहाँ पे दोस्तों देखे यह एक email है इसको मैं अपने mobile में as a PDF file save करना चाहता हूँ तो उसके लिए दोस्तों यहाँ पे देखे right top में सबसे उपर आपको तीन डॉट का निशान मिलेगा इसके आपको click करना है और यहाँ पे mute के नीचे देखे आपको print का option दिखेगा आपको यहाँ print पे click करना है और आपका email as a PDF यहाँ पे open हो जाएगा लेकिन दोस्तों अभी यह PDF file mobile में save नहीं हुआ है download नहीं हुआ है तो पहले आपको इस PDF file को अपने mobile में save करना होगा उसे download करना होगा तो उसके लिए यहाँ पे दिखे राइट टॉप में एक गोल यहाँ पे circle दिखेगा download का logo है यह आपको इस पे click करना है फिर आपको यहाँ पे कोई नाम दे देना है अगर आप इसको edit करना चाहते हैं तो कर सकते हैं फिर उसके बाद से आपको यहाँ पे save पे click करना है और वो PDF file आपके mobile के file manager के अंदर जाकर save हो जाएगा तो यहाँ पे देखे मैं file manager को open करता हूँ उसके बाद यहाँ पे मैंने download को open कर लिया अभी यहाँ पे आप देखेंगे वो PDF file आपको यहाँ पे देख जाएगा देखिया गया Gmail, Excel newsletter इसको मैंने click किया और यहाँ पे दोस्तों देखिए वो email as a PDF मेरे mobile में यहाँ पे save हो गया है तो दोस्तों उमीद है आपको यह video जरूँ पसंद आया होगा, अगर यह video आपको थोड़ा सा भी पसंद आया हो, आप इसको like करिए, इसको ज़्यादा ज़्यादा share करिए, अगर यह video आप Facebook पे देख रहे हैं, आप मेरे Facebook पे इसको like और follow करिए, अगर YouTube पे देख रहे हैं, और अभी तक आपने मेरे channel को subscribe नहीं किया है, तो please इसको subscribe करिए, और साथ में bell icon को जरूर दवाइए, ताकि मेरे हर नया आना वाले video का notification आपको असानी से मिलता रहे,